खबर है अतीक एहमद को लेकर जिसे लेकर अब उसे दोशी करार दे दिया गया है कुल 11 लोग आरूपी थे जिसमें से 7 लोगों को जो है वो दोशी नहीं माना गया है लेकिन 3 लोगों को दोशी करार दिया गया है अश्रफ जो की अतीक एहमद का भाई था उसे दोशी नहीं म लेकिन एक शक्स की इस मामले में 11 लोगों में से एक की मौत हो गई थी लेकिन जो बड़ी ख़बर आ रही ही कि अतीक एहमद सुनने के बाद में उसे दोशी करार दिया गया तब फैसला सुनने के बाद में वो फूट फूट कर रोने लगा उसके अलावा जो उसका भाई था अश्रफ वो भी फफख फख कर रोने लगा गया है पूरी ख़बर आपको सिसले बार तरीके से बताते हैं दरसल माफिया से राजनेता बना अतीक एहमद आज फ्रियाग राज में जो MP MLA की कोट है जब वहाँ पर उसे दोशी करार दिया गया तब उसकी आँखों में बताय जा रहा है कि जो अश्रफ था वो भी उस समय रोने लगा और वो फफख फख कर रो रहा था पूरा मामला भी आपको पता देते हैं दरसल 25 जनली 2005 को बसपा के विधायक राजू पाल की गोली मार कर हत्या कर दी गई थी इस केस में अतीक एहमद और उसका भाई अश्रफ दो लगा था उमेश ने आरूप लगाया था कि अतीक ने उसके साथ मार पीट की और जान से मारने की उन्हें धमकी दी है 17 साल पुराने इसी मामले में उमेश पाल के अपरण के मामले में आज प्रयाराज की MP MLA कोर्ट ने बड़ा फैसा सुना दिया कोर्ट ने बाहु बली रह अतीक एहमद समय तीन आरूपियों को दोशी करार दे दिया इसी मामले में कुल 11 आरूपी थे इनमें से एक की मौत हो गई इतना नहीं कोर्ट ले जाते वक्त वकीलों ने भी अतीक एहमद के साथ धका मुकी की अदालत ने अतीक वकील सौलत हनीफ और दिनेश पासी को जो एक लंबा सिल्सला चला क्राइम का उसका भी आप इसे अंत कहिए और ये समझे कि कानून के आगे किस तरीके से एक बाहुबली घुटने पर आ गया पताया जाता है कातीक एहमद का इलाके में इतना खौफ था कि अगर किसी वैपारी के पास में उसका फोन चला जाता त तो उसी खौफ को बरकरार रखने वाले आतिक एहमद के भी पसीने चूट गए और उसे एहसास हो गया होगा कि कानून का राज क्या होता है परहाल इस खबर में इतना ही